अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कुद्दस भट्ट। उम्मीद है आपने मेरी पिछली वीडियो वॉच कर ली होगी जिसमें मैंने आपको बताया कि cryptocurrency क्या चीज़ होती है। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि cryptocurrency की बैक एंड पे जो टेक्नोलॉजी है वो blockchain उसको बोलते हैं। आज इस वीडियो में blockchain kya hota hai उसको मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अगेन कोशिश करूंगा कि सादा अल्फाज, इसकी टेक्निकल टर्म्स भी हैं लेकिन टेक्निकल की तरफ जाऊंगा तो शायद आपको समझ नहीं आएगी। मैं अपने अंदाज से सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। उम्मीद है इस वीडियो को वॉच करने के बाद आपको ये जो पेचीदा वर्ड है blockchain, ये क्या चीज़ है, इसकी आपको समझ आ जाएगी। इसके लिए वैसे तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिजिटल लेजर, यानी डिजिटल खातादारी। लेजर हिसाब किताब, खातादारी को बोलते हैं। सदियों से, थोड़ा सा history इसकी मैं आपको बताता हूँ। सदियों से इंसान जब ये लिखत पढ़त के चक्करों में नहीं था, ये पेपर नहीं था, प्रिंटिंग श्रिंटिंग नहीं थी, जब इंसान पत्थरों पे, लेदर पे, मट्टी की जो क्ले प्लेट्स होती थी उनके ऊपर जब इंसान नहीं लिखता था, उस वक्त भी इंसान के पास लेजर सिस्टम था, लेकिन उस वक्त इंसान का अपना दिमाग था। लेकिन ज़ाहिरी बात है इंसान ने अपनी अपनी पूरी लाइफ में जो एक्सपीरियंस किया होता है, जो कुछ लर्न किया होता है, उसने अगली नस्लों को तो मुंतकिल करना है। तो फिर इस वजह से इंसान को ज़रूरत महसूस की इंसान ने कि यार मेरा दिमाग तो बड़ा लिमिटेड है, मैं अपनी ज़िंदगी में एक दिन में मैं कितना कुछ एक्सपीरियंस करता हूँ, तो ये सब कुछ तो मैं नहीं याद रख सकता। और अगर मेरी ज़िंदगी साठ सत्तर साल की है तो क्या मैं एक एक दिन की एक एक होने वाली development, एक एक लम्हा जो है वो महफूज कर सकता हूँ? इंसान ने महफूज की, ज़रूरत महसूस की कि यार मुझे अपने ये सारे एक्सपीरियंस नॉलेज को महफूज करने के लिए कोई ना कोई ऐसा टूल चाहिए। फिर आहिस्ता आहिस्ता इंसान तरक्की करता गया और हमारे जो इंसानी इर्तका है इसमें मुख्तलिफ़ तरीके इंसान ईजाद करता गया। कहाँ मट्टी से स्टार्ट हुए, फिर लेदर, फिर पत्थर, फिर आहिस्ता आहिस्ता पेपर, और आज हम यहाँ पे पहुँचे हुए हैं blockchain technology के ऊपर। Blockchain technology भी एक्चुअली मालूमात, इंफॉर्मेशन को महफूज करने का एक लेटेस्ट तरीका है। अब ज़ाहिर बात है blockchain technology इतना एडवांस लेटेस्ट है, मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन भी करूंगा कि इनकी इन टेक्नोलॉजी के साथ अटैच जो कॉइन्स और टोकन्स हैं, जिनको cryptocurrency पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था, उनके ऊपर लोग धड़ाधड़ सरमायाकारी कर रहे हैं, क्योंकि लोग समझते हैं कि यही मुस्तकबिल है। अब आपके जहन में सवाल आ सकता है कि यार ये blockchain क्यों इतना इंपॉर्टेंट है लोगों के लिए, क्यों वो समझते हैं ये मुस्तकबिल है? देखिए, नस्ल इंसानी ने आज तक रिकॉर्ड कायम करने के जितने भी तरीके ईजाद किए हैं, उनमें एक प्रॉब्लम रही है, वो है कि रिकॉर्ड के ऊपर किसी ना किसी इंसान का इख्तियार, यानी रिकॉर्ड किसी ना किसी के पास मेंटेन रहता है, कोई ना कोई उसका होल्डर होता है। पटवार, हमारी लैंड का रिकॉर्ड पटवारियों के पास, इसी तरह हमारे हर इदारे में बैठे कोई ना कोई Accounting डिपार्टमेंट होगा जिसके पास उस इदारे का, यानी अफराद और इदारों का रिकॉर्ड जिसके पास भी है वो कि कोई उसके ऊपर जो कंट्रोल है किसी ना किसी इंसान का है। तो उस वजह से चूँकि कंट्रोल इंसान के पास है और इंसान तो जो है उसको इन्फ्लुएंस करना कोई इतना मुश्किल नहीं है। ये हमारी तारीख बताती है कि इंसान को लालच के ज़रिए, खौफ के ज़रिए इंसान से कुछ भी करवाया जा सकता है। Blockchain technology ने रिकॉर्ड का जो डिजिटल लेजर, जिसको मैंने स्टार्ट में आपको बोला, एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया कि इसमें जब एक बार इस इसमें जब इस टूल को इस्तेमाल करते हुए जब कोई चीज़ रिकॉर्ड कर दी जाती है तो वो इम्यूटेबल हो जाती है, यानी उसको कोई बंदा बदल नहीं सकता। पुराने रिकॉर्ड को आप नहीं बदल सकते, आगे जो मर्जी आप करें। यानी ये ऐसा रिकॉर्ड का सिस्टम है जिस जो जिसको कोई बदल नहीं सकता। Once it's recorded nobody can change it. तो ये वजह है इंसान, और जब इंसानों के पास रिकॉर्ड रहा है, और यही वजह है कि रिकॉर्ड इंसानों के पास होने की वजह से आपको मुआशरे में करप्शन नज़र आती है, आपको अकरबा परवरी यानी नेपोटिज्म नज़र आती है। ये जितनी इल्लतें हैं, ये जितनी खराबियां हैं हमारे मुआशरे की, उसके बैक एंड पे वजह सिर्फ एक ही है, जिसके पास रिकॉर्ड है, जिसके पास खाता है, वो जो चाहे मर्जी, बेशक वो पावरफुल है, बेशक मतलब जिसके पास रिकॉर्ड है ओबियसली वो पावरफुल है। तो इसको सन 2009 में सतोशी नाकामोतो के नाम के बंदे ने या किसी ग्रुप ने या किसी खातून ने, क्योंकि वो तो अननोन है, किसी को नहीं पता, इसके ऊपर भी मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, उसने blockchain technology इंट्रोड्यूस करवाई, बीटीसी जिसकी एक करेंसी है। यानी जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि cryptocurrency और चीज़ है, blockchain और चीज़ है। Blockchain एक टेक्नोलॉजी है, उस टेक्नोलॉजी को फंक्शनल करने के लिए कोई ना कोई करेंसी चाहिए होती है। अच्छा, ये भी यहाँ बताना बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं हर जो blockchain है उसका अपना कोई कॉइन या टोकन हो। मार्केट में कुछ ऐसी blockchain है जैसे बीटीसी है, बीटीसी का मिसाल, बीटीसी की अपनी एक blockchain है और उस blockchain के ऊपर ऊपर अगर किसी ने भी अपना रिकॉर्ड महफूज करना है तो उसको बीटीसी चाहिए। बीटीसी होगा, वो गैस फीस पे करेगा तो अपना रिकॉर्ड महफूज करेगा। लेकिन और भी मार्केट में ऐसी चेन्स हैं जो कि रिकॉर्ड तो महफूज करती हैं लेकिन उनका अपना टोकन कोई नहीं है रिकॉर्ड को महफूज करने के लिए, उसको फंक्शनल करने के लिए। मिसाल के तौर पे आर्बिट्रम, आर्बिट्रम एक चेन है, blockchain है, वहाँ पे लोग अपना रिकॉर्ड वगैरह रखते हैं, लेकिन वहाँ पे रिकॉर्ड रखने के लिए इथीरियम का कॉइन चाहिए, वो किसी और blockchain का कॉइन है जो वहाँ वहाँ पे ट्रांजैक्शन महफूज करने के लिए चाहिए। आर्बिट्रम का अपना टोकन है लेकिन वो गवर्नेंस टोकन है, उसका रिकॉर्ड भी इथीरियम की चेन पे है। तो ये blockchain जो है, इस blockchain को फंक्शनल करने के लिए cryptocurrency की ज़रूरत होती है। अब आते हैं कि ये blockchain वर्क कैसे करती है।
अच्छा, दो किस्म की ब्लॉकचेन्स होती हैं, एक सेंट्रलाइज blockchain होती है और एक डिसेंट्रलाइज blockchain होती है। सेंट्रलाइज blockchain, ये अक्सर अगर आप मेरा ilmeaalim चैनल वॉच करते हैं तो उसमें मैं आपको अक्सर सीबीडीसी कहता हूँ, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसीज, यानी ऐसी ऐसी blockchain टेक्नोलॉजीज जिसको गवर्नमेंट्स या कोई इदारा जो है वो कंट्रोल करता है। जैसे cryptocurrency है एक एक्सआरपी, उसके पीछे जो टेक्नोलॉजी है वो रिपल लैब एक कंपनी है, उन्होंने वो अपना लेजर सिस्टम बिल्ड किया है, वो सेंट्रलाइज कंपनी है जो उसको मैनेज करती है। तो blockchain भी दो किस्म की हैं, एक है सेंट्रलाइज जिसको कोई ना कोई इदारा या गवर्नमेंट या कोई फर्द चला रहा है, और दूसरा डिसेंट्रलाइज। तो डिसेंट्रलाइज हमारा जो है ज़्यादा मौजू वही होगा, हम सेंट्रलाइज को भी कवर करेंगे इंशाल्लाह अपने इस कोर्स में। अच्छा, डिसेंट्रलाइजेशन में आ, क्या चीज़ वर्क करती है ये मैं बाद में आता हूँ, लेकिन सबसे पहले ये blockchain रिकॉर्ड जो है इसमें महफूज कैसे किया जाता है। जैसे कि इसका नाम ही है blockchain, रिकॉर्ड जो है वो ब्लॉक्स की सूरत में इस टेक्नोलॉजी में महफूज किया जाता है। रिकॉर्ड क्या है? blockchain के ऊपर जो ट्रांजैक्शंस होती हैं या ट्रांजैक्शन के साथ जो मेटा डाटा महफूज किया जाता है, यानी वो रिकॉर्ड, वो सारा रिकॉर्ड जो है एक ब्लॉक में ऐड किया जाता है और उस ब्लॉक को इस तरीके से उस चेन में ऐड किया जाता है कि हर नया ब्लॉक पिछले ब्लॉक के ऊपर रिकॉर्ड होता है। और ये जो रिकॉर्ड है, क्रिप्टोग्राफी एक टेक्नोलॉजी है इंफॉर्मेशन को इनक्रिप्ट करने की। मुझे नहीं मालूम मैंने पिछले वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया है या नहीं, लेकिन कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपने blockchain में महफूज करनी है तो सबसे पहले आपने वो सारी इंफॉर्मेशन उठानी है, उसको हैशिंग के ज़रिए इनक्रिप्ट करना है और उसका एक ब्लॉक जब आप ऐड कर लेंगे तो उसका एक हैश नंबर निकलता है। ये टेक्निकल थोड़ी इंफॉर्मेशन आ गई, लेकिन मैं फिर भी आपको समझा रहा हूँ। वो हैश नंबर आपने इस तरीके से ऐड करना है कि पुरानी जो ब्लॉक blockchain ऑलरेडी जहाँ पे ब्लॉक्स हैं ऑलरेडी, उसके ऊपर जब आपने ऐड करना है तो जो सबसे लेटेस्ट ब्लॉक है उसके ऊपर आपने नया ब्लॉक ऐड करना है और इस तरीके से करना है कि पिछले ब्लॉक का भी हैश हो और जब अगला आए तो इस तो इस तरह इंफॉर्मेशन को ब्लॉक्स की सूरत में महफूज किया जाता है। और ये ब्लॉक्स एक तरतीब के साथ होते हैं, इसी वजह से इसको blockchain बोलते हैं, यानी इंफॉर्मेशन ब्लॉक्स की सूरत में महफूज। और ये मार्केट में आपको मुख्तलिफ़ किस्म की टेक्नोलॉजीज़ मिलेंगी जो अपनी अपनी, इसी वजह से जो है मार्केट में रंग बिरंगी टेक्नोलॉजी। इसका आगाज़ किया सतोशी नाकामोतो ने बीटीसी के ज़रिए, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बीटीसी, चूँकि इंसान जो है आहिस्ता आहिस्ता अपनी टेक्नोलॉजी को, अपने आप को भी इम्प्रूव करता आता है। जहाज़ जब पहले बनाए बनाए इन्वेंट किया गया उस वक्त का जहाज़ देखें और आज के जहाज़ देखें, इसी तरह कोई भी टेक्नोलॉजी, कोई भी चीज़ इंसान इन्वेंट करता है, ईजाद करता है, तो वक्त के साथ साथ उसमें बेहतरी लाई जाती है। तो blockchain में भी जो पहली blockchain है बिटकॉइन, उसमें भी आहिस्ता आहिस्ता इंप्रूवमेंट लाने के लिए बहुत सी मार्केट में ब्लॉकचेन्स हैं। इसके ऊपर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। अभी थोड़ी देर पहले मैंने जिक्र किया कि blockchain दो तरह की होती हैं, एक सेंट्रलाइज और एक डिसेंट्रलाइज।
सेंट्रलाइज blockchain तो बिल्कुल ऐसे ही जैसे हमारा सेंट्रल बैंक है, वो फाइनेंशियल जो डिसीजंस होते हैं कि पैसा डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, उसको सिक्योर कैसे करना है, उसकी वैल्यूएशन वगैरह, तो वो तो कोई परेशानी नहीं है। इसी तरह blockchain में भी जो सेंट्रलाइज blockchain होती हैं, कोई ना कोई इदारा, कंपनी या कोई स्टेट या इंडिविजुअल, वो उसकी सारी रिकॉर्ड के जो डिसीजन मेकिंग है वो मैनेज कर रहा होता है। लेकिन जो डिसेंट्रलाइज ब्लॉकचेन्स होती हैं उसमें क्या होता है कि रिकॉर्ड को एक जगह रखने की बजाय उसको मुख्तलिफ जगह, मुख्तलिफ कंप्यूटर्स में डिवाइड कर दिया जाता है, ताकि कोई बंदा भी अगर रिकॉर्ड में गड़बड़ करता है तो फिर बाद में सारे रिकॉर्ड को मैच करें, जिस बंदे ने रिकॉर्ड में कोई गड़बड़ की होगी उसका रिकॉर्ड रिजेक्ट कर दिया जाएगा, जिसका रिकॉर्ड यानी मेजॉरिटी का जो रिकॉर्ड है वो बिल्कुल सही होगा उसको आगे कंटिन्यू कर दिया जाएगा। ये डि-, अब आप यहाँ पे ये क्वेश्चन कर सकते हैं कि भाई ये लोगों को क्या ज़रूरत पड़ी है कि अपने पास उसकी कॉपीज़ रखें blockchain की। इसीलिए blockchain ने लोगों को इंसेंटिवाइज करने के लिए अपनी cryptocurrency साथ, यानी blockchain technology ने ये जो cryptocurrency रखी होती है ये इसी वजह से रखी होती है कि ये जो उनके नेटवर्क को, ये रिकॉर्ड का जो नेटवर्क है जिसको नेटवर्क नोड्स आप कहते हैं या माइनर्स कह लें आसानी के लिए या, अ, स्टेकर्स कह लें, उनको इंसेंटिवाइज करने के लिए blockchain ने अपनी cryptocurrency साथ अटैच की होती है। तो जो भी उनको करता है, तो मैंने जब भी किसी blockchain में कोई ट्रांजैक्शन करनी है, अपना रिकॉर्ड मैंने मेंटेन करना है, तो मैं जो गैस फीस पे करता हूं वो गैस फीस इन नेटवर्क जो नोड ऑपरेटर्स होते हैं, माइनर्स वगैरह, उनको वो रिवार्ड के तौर पे जाती है। तो blockchain ने अपने रिकॉर्ड को डिसेंट्रलाइज करने के लिए उसको इंसेंटिवाइज किया, लोगों को फायदा किया कि भाई आप डिसेंट्रलाइज मेरे नेटवर्क को सपोर्ट करो, मैं आपको बदले में फाइनेंशियल सपोर्ट दूंगा। तो लोग अपनी लालच में इन डिसेंट्रलाइज नेटवर्क को सपोर्ट करते हैं और ये नेटवर्क इतना ज़्यादा लालच की वजह से एक्सपैंड हो जाता है कि इसको कंट्रोल करना, इसको फिनिश करना, बैन करना ऑलमोस्ट नामुमकिन है। तो अब आपके ज़हन में सबसे लास्ट में ये क्वेश्चन आ सकता है कि क्या वजह है blockchain technology में क्यों लोग इतनी सरमायाकारी कर रहे हैं। वैसे तो मुख्तसर इसका पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं। दो मेरे दोस्तों भाइयों ऐसी features हैं, ऐसी क्वालिटीज़ हैं इस blockchain technology में एट ए टाइम जो किसी भी और रिकॉर्ड मेंटेन करने वाले सिस्टम में नहीं है। नंबर वन, इम्यूटेबल, कि रिकॉर्ड को मेंटेन जो है उसको, उसको चेंज नहीं किया जा सकता, उसको अमेंड नहीं किया जा सकता। नंबर टू, डिसेंट्रलाइजेशन, क्योंकि सेंट्रलाइजेशन के भी इश्यूज हैं। जब जो सेंट्रलाइज blockchain होती है वो अपनी मर्जी से किसी भी वक्त किसी भी वॉलेट को, किसी भी रिकॉर्ड को जो है वो आ-, आइंदा आने वाले रिकॉर्ड को अपनी मर्जी के मुताबिक चेंज कर सकती है। तो इसी वजह से सेंट्रलाइजेशन का भी खात्मा और दूसरा इम्यूटेबिलिटी भी, ये दो features की वजह से लोग समझते हैं कि blockchain, decentralise blockchain network ही हमारी सोसाइटी और हमारा आने वाला काल है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।